इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कि Kisan Card हमें कैसे बनाना है। ये जो कार्ड है अभी रिसेंट गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस किया है और इसका जो पोर्टल है अभी लाइव हो चुका है। अभी आप अपना जो कार्ड है खुद से ही बना सकते हो। ये जो कार्ड है उन लोगों के लिए काफ़ी ज़रूरी है जो pm kisan Samman Nidhi योजना के अंदर सरकार की तरफ से जो दो दो हज़ार रुपये की किस्तें दी जाती हैं उनका बेनिफिट अगर आपको मिलता है तो ये कार्ड आपको बनाना ज़रूरी होगा। यहाँ पर आपको लाइव दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले ध्यान रखना है कि इस कार्ड को बनाने की जो लास्ट डेट है वो 31 दिसंबर 2024 है। तो उससे पहले इस पोर्टल पर आकर के अपना जो कार्ड है आपको बना लेना है। ऑफिशियल वेबसाइट है U P F R agristack dot G O V dot in. इसका जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पिन कमेंट के अंदर हमने दे रखा है, डायरेक्टली आप इस पोर्टल पर आ सकते हो। यहाँ से आप देखोगे कि गवर्नमेंट की तरफ से सभी फार्मर का जो रजिस्ट्रेशन है वो किया जा रहा है, उनको एक Farmar id प्रोवाइड की जा रही है। ये जो आप सभी का Kisan Card होगा इसके जरिए इन फ्यूचर जो भी गवर्नमेंट की स्कीमें आएंगी उनका जो बेनिफिट है वो मिलने वाला है। तो यहाँ पर आपको कार्ड को बनाने के लिए सबसे पहले तो यहाँ पर जो फार्मर का ऑप्शन दिया गया इस पर क्लिक करना है और आप सभी से यहाँ पर मोबाइल नंबर या फिर यूज़र नेम को दर्ज करने का ऑप्शन आएगा। लेकिन डायरेक्टली अगर आप लॉगिन करोगे तो यहाँ पर लॉगिन नहीं कर पाओगे क्योंकि आप फर्स्ट टाइम आ रहे हो। आपको सबसे पहले तो इस पोर्टल पर अपना जो अकाउंट है वो क्रिएट करना है। इसके लिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है क्रिएट न्यू यूज़र अकाउंट का, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर अब आपको अपना जो आधार नंबर है वो दर्ज करना है। यहाँ पर आपको वेरिफिकेशन पेंडिंग दिखाएगा, यानी कि आप पोर्टल पर फर्स्ट टाइम आ रहे हो, अभी तक कोई डेटा इस आधार नंबर का मौजूद नहीं है। यहाँ पर आप टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करना है और सबमिट की टैब पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर हमारे मोबाइल फ़ोन पर एक वेरिफिकेशन के लिए कोड भेजा जाएगा, जो कि ये जो कोड है हमारे उस मोबाइल नंबर पर आने वाला है जो कि हमारे आधार से लिंक होगा। तो हमने यहाँ पर वो जो ओटीपी है हमारे फ़ोन पर जो रिसीव हुआ है उसको दर्ज किया है और वेरीफाई के टैब पे हमने क्लिक किया है। तो अब आप देखोगे कि हमारे सामने हमारे आधार कार्ड पर जो भी हमारी डिटेल्स मौजूद थी वो यहाँ पर फेच होकर के आ चुकी हैं। आज की डेट में एक चीज़ काफ़ी अच्छी लगती है कि गवर्नमेंट यहाँ पर आधार के जरिए सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे देती है, जिसमें कि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको मैनुअली फिल करने की ज़रूरत नहीं होती है। आपको एक बार इन डिटेल्स का मिलान करना है और पेज में आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आप देखोगे आप सभी से मोबाइल नंबर को दर्ज करने के लिए बोला जा रहा है, जो कि वेरिफिकेशन पेंडिंग यहाँ पर बताया जा रहा है। तो हम अपना जो फ़ोन नंबर है वो दर्ज करेंगे। यहाँ पर हमारे मोबाइल फ़ोन पर इस पोर्टल के द्वारा एक कोड भेजा गया है, ये जो फ़ोन नंबर है वेरीफाई करने के लिए, तो यहाँ पर हमने दर्ज कर दिया है और वेरीफाई के टैब पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि हमारा जो नंबर है वो वेरीफाई हो चुका है। अब यहाँ पर ये जो अकाउंट है दोबारा से कभी भी लॉगिन आपको करना हो इसके लिए यहाँ पर एक पासवर्ड सेट करने के लिए बोला जा रहा है। तो ये जो पासवर्ड है आप 8 डिजिट का अपने खुद का मर्जी का रख सकते हो। एग्जाम्पल मैंने आपको दिखा रखा है, कुछ इस तरीके का पासवर्ड आप रख सकते हो। और कंफर्म के सेक्शन में आकर के रिपीट वही पासवर्ड आपको इंटर कर देना है और क्रिएट माई अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इस तरीके से आप देखोगे कि हमारा जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली एक्टिवेट हो चुका है, अकाउंट हमारा क्रिएट हो चुका है। हम यहाँ पर ओके के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जहां पर आपको फार्मर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना जो मोबाइल नंबर है वो दर्ज करना है। जो यहाँ पर आपको पासवर्ड इंटर करने के लिए बोला गया है आपने खुद से क्रिएट किया है, इसको आपको यहाँ पर दर्ज करना है।
और ये जो कैप्चा कोड दिखाया गया ये जैसा है कैपिटल स्मॉल वैसे सेम दर्ज करना है और लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। पोर्टल के अंदर लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ पर आप सभी को रजिस्टर एज फार्मर का जो ऑप्शन है वो दिखेगा, इसी ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर ये जो मोबाइल नंबर है अगर आप चेंज करना चाहते हो तो अभी जस्ट हमने लिंक किया है तो इसमें चेंजेस हमको करने की ज़रूरत नहीं है। नो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे कि ईमेल आईडी ज़रूरी नहीं है, अगर आपके पास नहीं है तो इसको ऐसे ही आप छोड़ सकते हो। नीचे की तरफ अगर आप आओगे तो देखोगे कि आधार से आपकी फोटोग्राफ भी यहाँ पर आ चुकी है और आपका जो नेम आधार कार्ड पर है वो भी सारी इन्फॉर्मेशन जैसे कि हमारे आधार कार्ड पर है वैसे यहाँ पर फेच होकर के आ चुकी है। जिस भी कैटेगरी से आप आते हो आपको अपने अकॉर्डिंग चूज करना है। एड्रेस भी ऑटोमेटिक आधार से ही आ चुका है। अगर ये जो एड्रेस है आपका लेटेस्ट नहीं है तो यहाँ पर इस ऑप्शन पे क्लिक करके अपडेट कर सकते हो। हो सकता है आपके आधार कार्ड पर जो एड्रेस है वो अधूरा हो तो यहाँ पर कंप्लीट अपना जो एड्रेस है वो दर्ज कर सकते हो। जैसे कि हमने क्लिक किया है, अपना जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर हम चूज करेंगे। आपका स्टेट चेंज नहीं होना चाहिए, बाकी की सारी इंफॉर्मेशन आप यहाँ पर अपडेट कर सकते हो। अपनी जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर आपको चूज करना है, अपने विलेज का जो नेम है यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद में अपने एरिया का जो पिन कोड है वो आपको यहाँ पर दर्ज करना है। तो इस तरीके से हमने ये जो डिटेल्स हैं फिल कर दिया है। अब आपको नीचे की तरफ आना है, लैंड ऑनरशिप डिटेल का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर ऑनर का ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको चूज करना है। यहाँ पर ये जो किसान है इनकी खुद की ज़मीन है, खुद की ज़मीन पर ही क्रश करते हैं तो दोनों ही ऑप्शन पे आपको टिक कर देना है। इसी के साथ में लैंड डिटेल के सेक्शन में आना है, फिच लैंड डिटेल के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर एक पॉपअप आ जाएगा। अब यहाँ पर आप सभी को इस पॉपअप के अंदर जो एड्रेस यहाँ पर सेलेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है, ये जो एड्रेस है आपकी जो ज़मीन है जहाँ पर भी लोकेटेड है वो एड्रेस आपको सेलेक्ट करना है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे, सब डिस्ट्रिक्ट यानी तहसील सेलेक्ट करना है। विलेज का जो नाम है यहाँ पर लिस्ट में से हम सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आप देखोगे कि अब हमसे सर्वे नंबर मांगा जा रहा है। अभी जो सर्वे नंबर है किसान की जो ज़मीन है उसका जो गाटा संख्या है, जो खसरा संख्या है वो यहाँ पर दर्ज करने के लिए बोला जाता है। सबमिट की टैब पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि अब किसानों की जो लिस्ट है यहाँ पर सर्च होकर के आ चुकी है। यहाँ पर कुछ इस तरीके से ड्रॉप डाउन में आकर के किसान का जो सिलेक्शन है वो करना है। इसके बाद में देखोगे कि एक खतौनी के तरीके से पूरी लिस्ट यहाँ पर आ चुकी है, जिसमें कि ये जो ज़मीन है इसका एरिया कितना है, यहाँ पर आपको सारी डिटेल देखने को मिल जाती है। अगर आपको सारे ही गाटा संख्या आपके एक ही साथ में शो हो जाते हैं तो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, लेकिन अगर आपके केस में शो नहीं हो रहे हैं तो एक का आपको सिलेक्शन करने के बाद में इसको ऐड कर लेना है और देन दोबारा से फेच डिटेल के ऑप्शन पे क्लिक करके एक नया गाटा संख्या जो आपका है उसको दर्ज कर लेना है। अब आपके केस में जितने भी लैंड डिटेल आपको दर्ज करने हैं यहाँ पर ऐड कर लेना है वन बाय वन। इसके बाद में वेरीफाई ऑल लैंड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे आप क्लिक करोगे तो इसका सम कैलकुलेट होकर के आ जाता है, आपके पास टोटल ज़मीन कितनी है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ में अभी जो फॉर्म है इसको सबमिट करने के लिए आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि सोशल रजिस्ट्री डिटेल का इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर राशन कार्ड या फिर फैमिली आईडी का ऑप्शन मिल जाएगा, तो जिसमें से आपको सेलेक्ट करना है। हमने राशन कार्ड सेलेक्ट किया है और यहाँ पर अपना जो राशन कार्ड नंबर है हम दर्ज कर देंगे।
इसी के साथ में आप सभी को यहाँ पर डिपार्टमेंट अप्रूवल के सेक्शन में एग्रीकल्चर का ऑप्शन दिखेगा, इसे सेलेक्ट करना है और फार्मर से कंसेंट यहाँ पर आपको लेना है। अगर आप खुद ही कर रहे हो तो यहाँ पर इन सारे ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे हमने सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो यहाँ पर फार्मर को ई के वाई सी करने के लिए बोला जाता है, जिसमें कि आप देखोगे यहाँ पर दो ऑप्शन आपको दिए गए हैं, एक तो बायोमेट्रिक और ओ टी पी का। तो आपके पास में कोई बायोमेट्रिक डिवाइस होगी नहीं, तो यहाँ पर ये जो ओ टी पी वाला ऑप्शन है इसे ही हमें सेलेक्ट करना है। प्रोसीड टू ई के वाई सी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप सभी के सामने ई साइन की जो वेबसाइट है वो आ जाती है, जिसमें कि यहाँ पर डिजिटल तरीके से ये जो एप्लीकेशन है इसको वेरीफाई करने के लिए यहाँ पर आप सभी को अपना जो आधार नंबर है वो दर्ज करना है और यहाँ पर आधार ओटीपी के टैब पे क्लिक करके आप सभी को गेट ओटीपी के टैब पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल फ़ोन पर ओटीपी आ चुका होगा, जिसका जो नंबर है यहाँ पर दिखाया गया है। ओटीपी को आपको यहाँ पर दर्ज करना है, कंसेंट को आपको एक्सेप्ट करना है और सबमिट की टैब पे क्लिक करना है। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते ही हमारे सामने रजिस्ट्रेशन की जो आईडी है वो जनरेट होकर के आ जाती है। ये जो आईडी है आपको सबसे पहले तो नोट करके रख लेना है। इसके बाद में नीचे की तरफ आप देखोगे तो यहाँ पर ये जो फॉर्म है जो आपने फिल किया है इसको डाउनलोड करने का जो ऑप्शन है यहाँ पर दिया गया है। इसको डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि जो फॉर्म है जो भी हमने डिटेल दर्ज की थी इसका एक फिजिकल फॉर्म जनरेट हो चुका है, जिसको आप प्रिंट करके अपने पास में सुरक्षित करके रख सकते हो। अब ये जो एप्लीकेशन आपने दर्ज की है इसको गवर्नमेंट ऑफिसर की तरफ से वेरीफाई किया जाएगा। बाकी कभी भी दोबारा से इस पोर्टल पर आकर के आप अपना जो स्टेटस है वो जान सकते हो। तब तक के लिए जो फॉर्म आपको मिला है इसको सुरक्षित करके अपने पास में रख लेना है।